उसे डाई से बुस्रा सुरे नुमस कर सीदे खड़े होना है अपने अपने हाटे ते आप प्लोज में आइस अपने हाटों को चोड़ना है आपके दोलो बन करके अब लबे साज लोग आगे रहों करें लिए ताडास्त ताडास्त लोग रेलाक्स पोजिशन, रेलाक्स पोजिशन स्टुटेंस अपने फीज स्रूप उपर तील स्रूप पर करना है यह अपने फीज स्टेंड होना है यह उपर करके अपने पंचों के खड़े होजाओ और अपने अपने फाट उपर दरें विटो एविकों को फोल्ड करके तो रोपो पो एंद को डालकर प्लाइट इस 30 seconds तर लिसमी पॉट्शन में कड़े हो इससे आपकी एंकल आपकी निज आपकी हैंट जाना है और आपकी हाइट कड़ेगी इससे अपनी हील जाना है वो टोस के उपर खड़े होना है लोल इस कोश्य को 30 SEC1D Now move left side Up left side, move करो 15 seconds 15 seconds के ये left side Very good Then move right side Now move right side This is also for 15 seconds Your arms भी पूरी stretch होनी चाहिए और आपकी back Now relax Relax सीधे करें जो Next risk भी कोई असर? अगला है भी कोई असर? अगला हम करेंगे कोई असर? Open your legs अपनी legs को ओपन कर लो जैसे मैं के खोले हैं Firstly your right You will touch with your left hand Right arm को And your left hand के साथ touch करो और आपका सेर उपपर की तरफ होना जाहिए अपनी right arm को left field के साथ touch करो Now change और पी position अब आप change करोगे अपनीe को नासर, इसके अपी इसको मैं के युचिर दू अगे ने अभी ला पोशियर इसके ने को नासर का चेंच करो बच्ची इसके सासाथ करो इसको अपने इससे बोडी की फैट रिमूव होगी अपनी पश्ची मोथ आसर पश्ची मोथ आसर अपनी आर्म्स को सीधा उपर करो और धीरे धीरे नीचे की दरब जुको धीरे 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 और फीट को टंच करना है अपनी इसी पोश्चर में आप 20 सेकेंड तक रुको होगे अपनी राइट लेग को लेफ्ट हाई पे और अचाएंगे लेफ्ट लेफ्ट को राइट थाई पे रखना होगे लेफ्ट हाई पे लेफ्ट फीट को राइट थाई पे रखना है बिल्कुल बैक सीधी रखनी है आइस बंद रखनी है फेस आपका सीधा होना चाहिए और लंबे-लंबे सांस लेनी है विश्ट लेक्स लो अपनी लेक्स की सीधी कर लो बिल्कुल सीधी लेक्स कर लो पात आपके पिछे की तरह पो रखने पैरोगों किलाओ इससे चोट की लेक्स की बेड़ है तो जिनी की बेले सेवर मेरी की प्लोकेज है तो अधर हो जाईए झाल